हेलो इस्टुडेंट्स बुड मॉनिंग एस्वी एम ओनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है आज मैं लेकर आया हूँ क्लास 11 के थर्ड चेप्टर का ये तीसरा वीडियो इसके परले में बताया था आपको सदीस और सदीस के परकार और 11 सदीस इस्टितिस सदीस ये सभी चीज़ें के पारे में डिसकस किया था और कुछ नुमेरिकल किया था आई आज कुछ और इंपोर्डेंट नुमेरिकल करते हैं परला क्वेशन लिखते हैं इसमें कता कोई काण कोई काण बारा मीटर पुर्ण की ओर फाइब मीटर उत्तर की ओर तथा तथा 6 मीटर उर्धवाधर उर्धवाधर उपर की ओर जाता है कि विश्ठापन का परिमान गयाते है करने के विश्ठापन विश्ठापन का परिमान गयाते है करिमान जाiająग ही कि हुआ है क्य pricing आफ तक है कोई कर आफ प्रविमान वी और पांस मीटर सब्स्तर की ओर तो तर्फश्रा मीटर उर्दवाधर उपर की ओर जाता है तो कण का विस्थापन का परिवान जाते हैं तो कोईशन कैसे करेंगे तो आपको डारेक्शन का सेंच होना चाहिए यह वाला डारेक्शन इसको हम लोग इस्थाइए यह होता है नौठ यह होता है वेश्ट और यह साथ मतलब पूरब उत्तर उसके बाद पश्ट्रीम और दक्षीद तो कहता है कि यहां से मौनलों कोई पॉइंट से वह चलना प्रारंग किया तो यह पॉइंट से और यह पॉइंट से किदर गया गया है। 6m, 5m उत्तर की और, तो यह उत्तर दिसा हो गया, ये 5m हो गया किदर उत्तर की और, अब खोल रही हूँ हां से यह, उपर की और ऐसे कितना 6m, så जदि इसको X, Y, Z, Qoordinate System में represent करना चाहें तो देखो, x-axis में कितना गया, x-axis में 12-m вडश, y-axis में है यह x-axis हो गया Toh origin से x-axis में 12-m, y-axis में 5-m और इसका विस्तापन केसे समझ में आ रहा है ना इसे करके आएगा 3D में तो यहां पर इसका जो लिखाएगा वह एकसी में कितना लिखाएगा बारा आज रही ऐकसीते दिखाएगा पांच और जैन एकसीते निद्हाएगा जबी सब्सक्राइब तो इसका अब हमें विस्थापन निकालना है क्या निकालना है तो इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट के बीच का दुरिए इसी को लोग विस्थापन सदिश करते हैं तो विस्थापन सदिश चाहिए बताओ ओपी, तो वेक्टर ओपी बराबर हो जाएगा, 12I पलस 5J पलस 6B, बात समझ में आ गया, तो यहां से इसका ये विस्थापन सदिश हो गया, बोल रहा है विस्थापन का परिमान गयात कीजिए, तो परिमान मतलब ओपी का क्या निकालना हमें, मेगनिटूड, तो मेगनिटू का कोफिशियंट, मतलब क्या का कोफिशियंट, 6 का स्कुर्ण, इसको स्वल्प करो, तो बार्य का स्कुर्ण कीजिए, 144, 5 का स्कुर्ण कीजिए, 25, और 6 का स्कुर्ण कीजिए, 36, जोड़ दो, 4, 6, 10, 5, 15, 4, 6, 9, 10, 1, 12, 205 मिटर, कि इतना हो जाएगा, अंडरूट, 205 कोफिशियंट, बात समझे बाया, तो यह था इसकुर्ण का इंसर, आईए अगला कोफिशियंट करते हैं, दूसरा कोफिशियंट क्या है, करता है, एक ऐसा सदीश गयाद किजिए, कोफिशियंट करता है, एक ऐसा सदीश गयाद किजिए, कि कैसा सदिश ग्याद किजिए जिसमें जिसमें सदिश ये पराबर 2i प्लस j माइनस k माइनस k तथा सदिश भी पराबर सदिश भी पराबर 3i माइनस 5j और क्या है माइनस k को जोडने पर को जोडने पर रेनात्मक y अक्ष में रेनात्मक y अक्ष की दिशा में की दिशा में इकाई सदिश ग्यात हो इकाई सदिश प्राब्थ हो क्या कहता है कि ऐसा सदिश ग्यात किजिए जिसमें ये बराबर इतना और भी बराबर 3i माइनस 5j माइनस k को जोडने पर रेनात्मक y अक्ष की दिशा में इकाई सदिश प्राब्थ हो कोईचन समझा अपने पस दो वेक्टर दिया हुआ है वेक्टर ये बराबर दिया हुआ कि दिशा माइनस के और वेक्टर भी बराबर क्या है तो ये दिया हुआ 3i माइनस 5j और माइनस k और करता है एक ऐसा सदिश ग्याब की जो ये दोनों में जोडने पर क्या प्राब्थ हो एकाई सदिश प्राब्थ हो किस दिशा में वाई अक्ष के दिशा में इक बभद है कि तो पाइस harme और lang कि तो म cathedral की जो इसके जिए मख़ है तो मान लोगी माइनस जे प्राप्त हो रहा है क्या प्राप्त हो रहा है माइनस जे मतलों वो सदी स्कों सा है सी तो तीनों का जो जोड होगा वेक्टर ये पलस वेक्टर बी पलस वेक्टर सी ये तीनों का रिजल्टेंट कितना हो जाएगा minus J को बरावर होगा कितना हो जाएकाए? माइनस J को बरावर हो जाएका indigenous अब वेक्टर ये दिया ओवा अपने पास 2I पलस J माइनस के वेक्टर भी दिया होगाए कितना? 3I माइनस 5J पलस क्या? C बरावर कितना है? माइनस J अब क्या करेंगे हैं लोग जोड़ तो इसको 2i प्लस 3i कितना हो गया 5i क्या प्लस j और माइनस 5j तो माइनस 4j क्या और माइनस क्या और माइनस क्या माइनस 2k क्या प्लस c बराबर क्या हो गया माइनस j क्या कि हमें सी वेक्टर क्या करना तो बागी चीजों को उधर रेचाओ को सी बराबर क्या हो जाएगा साओ सीबराबर हो जाएिगा माइनस जै और इदर से माइनस ऊहाएभ यू उदा जाएगा पलस का फोर जै ले धिक माइनस 4 यह वाई कि यह पोस्ताइब शाएग जाए ऐसे माइनस डे जले जाएगा थो प्रेस्टी जै कि एग और उदर तो यह रॉनटर जोए यह यह दोनों में जोड़ने पर हाज़ोर्ई अगया हमल् Watts की मरापर होगा ओका तो मैंने के बराबर हो तो यहीं कोई पूछ रहा था हमें तो उससी वेक्टर किसना होजाएगा समझ में आ गया कि आई यह आगला कोईशन करते हैं कोईशन क्या करता है कि दो सदीश कोईशन देखो क्याता है दो सदीश दो सदीश पी बराबर 2I माइनस बी जे केप पलस 2K केप और Q बराबर सदीश Q बराबर I पलस J पलस K I पलस J पलस K समांतर है समांतर सदीश है क्या है समांतर सदीश है तो बी का मान गयाती जे तो बी का मान गयाती जे क्या करता है समझ में आगया करता है बी का करता है P बराबर 2I माइनस बी जे पलस करता है Q बराबर I पलस J पलस K समांतर सदीश है तो बी का मान गयाती जे किसका मान गयात करना है बी का तो बी का मान कैसे गयात करेंगे तो मैं कल एक कंडीशन लिखवाया था मतलब लाश्ट लेक्चर में देखना एक कंडीशन लिखवाया था क्या लिखवाया था कि जदी A और B दो समानतर सदी से तो यह क्या कर लाता है यह वे और भी दो समानतर सदी से तो वेक्टर यह बराबर हो होता है लेम्डा टैम वेक्टर बी जान लेम्डा क्या है एक हमत्वैं तो यहां पर क्या कर सकते हैं संहें तो ब nessa यह बको लेंब्रा टाइम क्या हों लेगा कीव तो लेक्तर लिखता है ऊबाए že मिनस भी जे और प्लस टू के बराबर क्या हो जाएगर लेंबडा टैम क्यों मतलब आई प्लस जे प्लस के एक बार और लिखो इससे है तू आई माइनस भी जे और प्लस टू के इधर हो जाएगर लेंबडा आई प्लस लेंबडा जे प्लस लेंबडा अब यहां पर दोनों वेक्टर क्या है बराबर तो बराबर वेक्टर है तो क्रॉस्पोंडिंग टर्म मतलब इधर आई का कोफिशियन और इधर आई का कोफिशियन क्या होना चाहिए बराबर जब एक्वेट करेंगे क्या करने पर तुल सुन्ना करने पर हमिं क्या प्रापत होगा तो इधर देखो लेम्डा पराबर कितना और कि अटकर jour कि में b मैंडा तो माइनस b बराबर कितना हो जाएगगा तो b बराबर कितना होगया माइनस 2 तो यहाँ पर B का मान कैसे ग्यास कर रहे हैं समझे में आ गया क्वेशन क्या कर रहा था समझा तो B का वैली कितना आ गया माइनस 2 आए नेक्स्ट क्वेशन देखते हैं अगला क्वेशन देखते हैं क्वेशन करता है कि यदि सदीश यदि सदीश 2 I केप पलस 2 J केप माइनस 2 K केप कोमा 5 I केप पलस Y J केप पलस केप तथा I केप पलस 2 J केप पलस 2 K केप 2 K केप समतलीए सदीश है क्या है समतलीए सदीश है समतलीए सदीश है तो Y का मान गयाद किजिए तो आपको क्या गयाद करने बोल रहा है तो गयाद करने बोल रहा है अपने को कि वाई का मान कितना होगा वाई का मान कितना होगा तो वाई का मान गयाद करने के लिए क्या करेंगे तो एक कंडिशन बता है था समतलीए सदीश कर समतलीए सदीश की A, B और C समतलीए सदीश है जड़ी तीनों सदीश क्या है समतलीए सदीश है तो यहाँ पर हम लोग ऐसे लिख सकते है कि यह बराबर M time of B plus N time of C होता यह कंडिशन होता है और M और N क्या है तो M और N constant है M और N क्या है constant है मतलब कोई संख्या है M और N क्या रहेगा कोई संख्या रहेगा तो इसी concept को लगाते होए आए देखते है अपने पस दिया होए क्या दिया होए यह बराबर तो यह बराबर कितना है 2i plus 2j minus 2k तह अग्राइब आजिका इनदने का फ़ाइब इस फ़ाइब प्रफ ओंस और वाइजय की अंध्र फिर ऑपने बसदी हाए रफ थ्रू जेए कि अर्फ यह अर्ण टू-ब धी वार धिरो च्या एस तो सम्तर शंद है कनदीचन भानी सो पराबर जो होता है वो M Tango Vector B और N Tango Vector क्या होता है C होता है तो यहाँ पर vector यह कितना है बताओ two i cap plus two j cap minus two k cap अब यहाँ पर M संक्या है M को comment कर दो और B पराबर कितना है 5 i cap plus y j cap plus k cap खिर यहां पर प्लस N time क्या है C, तो C का value रखो तो I प्लस 2J क्या प्लस 2K क्या पधिकत तो नहीं याद है तो यहां 6 2 I क्या प्लस 2J क्या माइनस 2K क्या बराबर क्या होगा तो यहां पर गुना कर दो तो यहां पर देखो 5M I और इधर N I तो comment कर देंगे दिए होगा 5M प्लस N I कैसे होगा समझ में आया यहां से 5M गुना होगा और यहां से N गुना होगा और दोनो I I I I को क्या किया मैंने comment कर दिया फिर यहां पर देखो MY प्लस 2N और यहां पर क्या जाएगा J क्या इधर M से हो ना वा और इधर N से और J को क्या किया कूमेंट कर दिया मैं ओ पर लस की वेलट कर दिद्दिद्ध तो नहीं ऍया दे के कंदिशन लगा लिया अभी किया क्या करता है कॉर्सकोंडिंग मतला आई कर यह बराबर कचिन है तो इधर आई का कोफिशियंट और इधर है अरुमे करते हैं तो फुर्मे करने फर दो पराबर स्थी से तो उसका क्रॉस्पूंड्ड टर्म जो होते हैं ओ क्या होते हैं बराबर हो होते हैं मतलब इदर i कःस्च मokन सब्सक्राइब करेंगे तो एम प्लस टू यह बराबर कितना हो गया माइनस यह समीकरण यह तिन समीकरण बन गए अब यह देखो सेकेंड और फर्स्ट और थर्ड तो सोल्व करूं हुआ है पलर फैने बराबर कितना अतू और यह बराबर कितना एंअ माइननस फ़ीस तुछ डीध तो ऩाल तो इसको क्या करो discos कर दो तो सम्सक्राइब से म्लिप्लाइ करो प्सक्राइब यहां पर बराबर 4 और यह equation हो गया M plus 2N बराबर minus 2 दोनों को हम घटा देते हैं तो यहाँ minus यहाँ भी minus यहाँ minus का plus तो यह देखो 2N से 2N cancel हो गया तो 10M में से 1M गया कितना बचा 9M और इधर बचा कितना 6 तो M equal to हो जाएगा कितना 6 by 9 M equal to कितना हो जाएगा 6 by 9 मतलब 2 by 3 M equal to हो गया 2 by 3 अब इस M का value किसी एक में रख दो तो first equation में रखते हैं तो क्या हो जाएगा 5 into 2 by 3 plus N बराबर 2 तो यह N बराबर कितना हो जाएगा तो 2 minus 5 दुना 10 बटा 3 यह पलस उदर जाएगा क्या हो गया minus तो N बराबर हो जाएगा 6 minus 10 upon 3 मतलब कितना हो जाएगा बता तो यह हो जाएगा minus 4 by 3 तो M और N का value आगया अब क्या करेंगे Y कमान गयाद करना में क्या क्या करना है Y कमान तो Y कमान कैसे गयाद करेंगे तो M का value पुट कर दो तो minus 4 by 3Y minus 4 by 3Y plus 2 और N का value कितना आया है sorry N का value यह आया M का value कितना आया है 2 by 3 तो 2 by 3Y plus 2 into minus 4 by 3 बराबर कितना है 2 है तो यह हो जाएगा 2 by 3Y और minus 8 by 3 बराबर कितना 2 इधर 33 LCM ओई हो जाएगा तो यह 2Y minus 8 बराबर 6 तो 2Y बराबर कितना हो जाएगा 14 तो Y बराबर कितना हो जाएगा 7 कैसे स्वालब किये समझना है यह होता है वो planar vector का condition कि जदी 3 सदीश समतलिय सदीश है क्या है समतलिय सदीश है तो यह इसका condition क्या होता है कि यह बराबर mb plus क्या होता है nc और m और n क्या होते हैं constant होते हैं क्या होते हैं constant होते हैं तो यह था समतलिय सदीश का condition कि आया कुछ और कोईशन करते हैं कि तो नेक्स कोईशन लेकर आते हैं कि यदि कोई वेक्टर 2i पलस 3j 2i पलस j पलस ck का परिमान का परिमान 30 है तो इकाई सदीस ज्यात के दिए तो इकाई सदीस ज्यात के दिए क्षेशन क्या ककर रहा है कि जदी कोई वेक्टर है 2i पलस j पलस ck और इसका परिमान करिकम दिया हुआ है 30 तो स्दीज का मांगे पिलिए तन गसदीस ज्यात के दिए कीशे की दिए तो नहां पर अबस आ यहांकर है यह वेक्टर यह बराबर कितना तो आई पलस जे पलस सी के तता इसका परिमान 30 है मतलों मोड यह बराबर कितना हुआ 30 और मोड यह कैसे लिखते हैं तो टू का स्कुएर फोर वर्बर का स्कुएर वर्बर कितना हुआ 30 इदर यह करेंगे तो फोर पलस फड़ाइब पलस की एसकुएर बराबर कितना था थी पदिक्त तो नहीं है तो C square बराबर जदी हम दोनों तरफ ओवर्ग कर दें तो 5 पलस C square बराबर 900 तो C square बराबर कितना हो जाएगा 900 माइनस 5 तो C square बराबर कितना हो गया 895 तो C का वैली निकालते यहां से तो C equal to under root जाओ जाएगा 895 पलस माइनस तो C का मान हो गया अब बोल रहा है कि इस डिरेक्शन में इकाई सदिस जाते हैं तो इकाई सदिस मतलब एक क्या तो एक क्या बराबर कितना है तो एक क्या होगा वेक्टर यह कितना है 2i k plus j k और C का वैली यहां रहा है तो under root 895 पलस और माइनस दोनों में होगा k k और under root क्या हो जाएगा इधर परिमान दिया होगा कितना 30 तो नीचे क्या दे देंगे 30 तो यह हो जाएगा क्या इकाई सदिस अगला कोश्चन करते हैं हम लोग अगला कोश्चन करता है कि यदि सदिस अगला कोश्चन करता है कि यदि सदिस यह बराबर दिया हो कितना 3i plus 4j और कता है कि b बराबर दिया है 7i plus 24j दो सदिस दिया हुए a और b कता है तो एक ऐसा सदिस ज्याद किजिए जिसका परिमान तता एक ऐसा सदिस ज्याद किजिए जिसका परिमान b के परिमान के बराबर हो जिसका परिमान किसके बराबर हो b के परिमान के बराबर हो तथा बेक्टर ये के समांतर हो सदिस ये के समांतर हो तता एक ऐसा सदिस ज्याद किजिए जिसका परिमान बी के बराबर हो, इसके परिमान के बराबर हो, बी के बराबर हो, तथा एक ए समांतर हो, तो कैसे ज्याद करेंगे, तो question देखो, माल लो कि एक वेक्टर क्या है, C, क्या है वेक्टर, C, C का जो परिमान होगा, mode C, वो किसके बराबर होगा, mode B के बराबर हो, तो mode B कितना होगा तो 7 का स्क्वेर, 49, 24 का स्क्वेर कितना होता, 5, 7, 6, 6, 9, 4, 15, 7, 4, 11, 12, 5, 6, 625 का रूट कितना हो गया, 25, तो मोड भी कितना हो गया, 25, तो यह कितना हो गया, 3i plus 4j, और मोड यह कैसे निकालेंगे, तो अंडर रूट 9 प्लस 16, तो यह कैप इक्वल टू हो जाएगा, 3i plus 4j, डिवाइड़ बै नौशल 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 का रूट 5, तो यह कैप कितना हो गया, 3i plus 4j by 5, हमें निकालना क्या है, कि यह कैसा सदिस्सी है, जिसका परिमान किसका है, b के परिमान के बरावर, और वारेक्षन किसका है, यह का, तो यह वेक्टर क्या होगा, मौड भी ये क्याब मौड भी अपने पास कितना मता 25 इधर क्या हो जाएगा 3i plus 4j divided by 5 5 से ये कटेगा तो इधर बचेगा 5 into 3i cap plus 4j इसको गुना कर दो तो ये हो जाएगा 15i cap plus 20j तो ये वेक्टर c है जो किसके समांतर है तो ये कैसे मांतर है और इसका परिमान कितना है तो 25 बात समझ में आया तो ये था सदीस से related उसके परकार से related कुछ अच्छे नुमेरिकल आगे हम लोग पढ़ेंगे सदीसों का योगफल सदीसों का योगफल तो आज मैं इतना रणता हूँ ये नुमेरिकल का ये लोगथिए और रणता है अच्छे करीशन आदा है आज को ये लोगफल